हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, पिछले ढाई महीने से बहुत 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 मेहनत कर रहे हो आप लोग, जिसमें आप लोगों ने सारा कुछ इतना बढ़िया तरीके से रिवाइज किया, लेकिन अभी भी मुझे पक्का यकीन है कि आप लोगों को कॉन्फिडेंस की कमी आ रही है, बिकॉज आपके मन में क्या आ रहा है कि शायद मैं सब कुछ भूल रहा हूँ, पता नहीं पेपर में रिकॉल होगा नहीं होगा। तो गाइस इसका एक सॉल्यूशन है और वो है प्री टेस्ट। सो गाइस, अगर हम एग्जाम से पहले अगर एक एग्जाम कंडक्ट कर लें और आप उसको अपीयर करो तो I am very sure आपको अपने आप पे ट्रस्ट हो जाएगा कि आपने जितना भी पढ़ा था क्या वो आप रिकॉल कर भी पा रहे हो या नहीं कर पा रहे, बिकॉज अभी तो टाइम है। सपोज अगर किसी चीज के अंदर आपको लग रहा होगा कि यार कमियां हैं तो वी स्टिल हैव टाइम, हम उसको ठीक कर सकते हैं। बट येस, अगर ये प्रॉब्लम हमें मेन एग्जाम में दिखी तो फिर दिक्कत आएगी, right? And that is why I am going to announce the grand test series for my two subjects, that is CAFM and CMSL। और ये टेस्ट सीरीज की पूरी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ और आई एम वेरी श्योर कि सभी बच्चे इसको बहुत सिंसियरली, बहुत सीरियस वे में अटेंड करेंगे, ये सोच कर अटेंड करेंगे कि यस यही मेरा फाइनल एग्जाम है और अगर मैंने अभी तैयारी कर ली और मेरे को पेपर में सब कुछ आता है तो डेफिनेटली क्या मेरे को पेपर में, फाइनल पेपर में भी जब होगा तब भी हमें सब कुछ आता होगा, that is for sure. Clear है? तो गाइस मैंने क्या सोचा है कि Accounts एफएम, ठीक है, और सीएमएसएल, इनके अंदर हम लोग जो टेस्ट कंडक्ट करेंगे ना, पहले मैं आपको डेज बता देता हूँ, ठीक है। तो कल यानी कि मंडे मैंने ऑलरेडी पहले भी अनाउंस किया हुआ था, आज मॉर्निंग में मैंने कम्युनिटी में भी अनाउंस किया कि मंडे को कल शाम को 6 बजे हम लोग टेस्ट रखेंगे फाइनेंशियल मैनेजमेंट का, ठीक है, सिर्फ एफएम का। अब बच्चा कह रहा है सर CAFM का पूरा क्यों नहीं? देखो मेरा ना अभी भी मानना यह है कि अगर मैं पूरा रखूंगा ना तो आप कुछ ना कुछ चैप्टर के अंदर चोरी करोगे, छोड़ोगे, है ना, कुछ स्किप करोगे, एंड आई डोंट वांट कि अभी आप कुछ भी स्किप करो। तो जैसा मैंने कहा कि एफएम का पेपर कल शाम को 6 बजे है और मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि पेपर कहाँ से आएगा। सो पेपर आएगा या तो आपके स्टडी मटेरियल से, यानी कि क्वेश्चन आपको स्टडी मैट से देखने को मिलेंगे, या फिर जो भी मैंने आपको एक प्रैक्टिकल बुक दिया है जिसके अंदर करीब करीब हमने 110 115 क्वेश्चंस आपको दिए हैं, उसमें से पेपर आएगा। तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर आप ये दोनों चीजें पढ़कर आ रहे हो ना तो you are able to attempt my paper for tomorrow at 6 PM, right? ठीक है सर। अब इसमें थ्योरी भी होगा और इसमें प्रैक्टिकल भी होगा, ठीक है, दोनों होंगे, पहले बता देता हूँ। अच्छा, सिक्योरिटी लॉ वाले प्लीज वेट करो, उसके बाद मैं आपका भी अनाउंस करने वाला हूँ, ठीक है।
थ्योरी एंड प्रैक्टिकल दोनों होगा। सर थ्योरी कितने नंबर की आएगी? अप्रॉक्सीमेटली 25 नंबर की थ्योरी आएगी, 75 नंबर का प्रैक्टिकल आएगा, ठीक है। और इस 75 नंबर के अंदर मैं आपको बड़े-बड़े दो क्वेश्चंस दूंगा, ताकि I want कि आप पेपर में जाने से पहले बड़े क्वेश्चन को कैसे हैंडल करते हैं, वैसा वाला प्रेशर भी आप फील करके देख लेना। तो दो क्वेश्चन टेन टेन मार्क्स के आएंगे, एक वर्किंग कैपिटल में से आएगा और एक may be from capital budgeting दूं मैं, या मे बी फ्रॉम मैं कॉस्ट ऑफ कैपिटल में देख लूंगा कहां से देना है, बट एक तो श्योर शॉट है वर्किंग कैपिटल से बड़ा क्वेश्चन आना ही आना है। क्लियर है? ठीक है सर। तो पेपर भी लीक कर दिया मैंने, कहां से आना है, ठीक है। टाइमिंग है कल शाम को 6 बजे, ठीक है सर। और ये पेपर एफएम का जो होगा ना, वो मैं चाह रहा हूं कि क्योंकि मैं एफएम को इस लेवल पे लेना चाह रहा हूं कि उसमें आपको सारे चैप्टर्स में से कोई ना कोई क्वेश्चंस देखने को मिले, and that is why I am going to fix this paper for 100 marks, right. तो ये पेपर 100 नंबर का होने वाला है, ठीक है। शाम को 6 बजे से लेके 9 बजे तक ये चलेगा पेपर, राइट। और इसके लिए आप लोगों को जूम मीटिंग का एक लिंक मिलेगा आपको, through link that you have to join, ठीक है। और जितने भी बच्चे, कोई भी बच्चा ज्वाइन कर सकता है, आपको चेक करके डेफिनेटली इसकी आंसर शीट मिलेगी। और इसको आप कैसे मुझे भेजोगे उसके लिए आप लोगों को मुझे पीडीएफ बना के भेजना पड़ेगा, ठीक है। और आपको within maximum two to three days आप लोगों को पूरी कॉपी चेक करके वापस मिलेगी, ठीक है, ठीक है सर। अच्छा, दूसरी चीज़, क्या कोई भी बच्चा दे सकता है सर? बिल्कुल, आप अगर मुझसे नहीं भी पढ़े थे लेकिन आप सिर्फ ज्वाइन करोगे टेस्ट तो भी आप इसको डेफिनेटली कर सकते हो। 100% फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी बच्चा इसको ज्वाइन कर सकता है, ठीक है। इसके लिए बस आपको एक काम करना पड़ेगा, because मुझे थोड़ा सा एक एस्टिमेट लगाना बहुत ज़रूरी है कि कितने स्टूडेंट्स ज्वाइन करेंगे। सो आप लोगों को एक GOOGLE FORM का लिंक इसके नीचे दिया हुआ है, वो आपने डेफिनेटली भरना है, सो that हम लोगों को पता चल सके कि कितने स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो इस पेपर में पार्टिसिपेट करेंगे, and accordingly I have to decide कि मुझे कितने इन्विजिलेटर्स अपॉइंट करने पड़ेंगे for checking your papers, right. ठीक है सर। अच्छा, और जो दूसरा टेस्ट होगा after Monday, that will be on Wednesday, that will be for corporate accounts, ठीक है जी। कॉर्पोरेट Accounts का पेपर वेडनेसडे को होगा, सेम 6 बजे होगा, 100 मार्क्स का होगा। शिद्दत से पेपर दीजिएगा, पूरा पढ़ कर दीजिएगा, ठीक है। मैंने इसको वेडनेसडे क्यों रखा, because I know मैंने अभी तक आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की शीट नहीं दी है, ठीक है। तो वो शीट मैं आज रात को आपको दे दूंगा, बन चुकी है ऑलमोस्ट, थोड़ा बहुत रह गया उसके अंदर काम, ठीक है। और उसके अंदर भी कहाँ से पेपर आएगा बेटा, सेम One from your study material questions and the second from जो भी मैं प्रैक्टिस बुक दूंगा आपको उसमें से आएगा। और प्रैक्टिस बुक के अंदर मैं आपको बता देता हूँ कि 55 से 60 क्वेश्चन तो सेम ही है जो मैंने डमरू मैराथन में लिए थे, तो वो वाले चैप्टर के तो क्वेश्चन सेम ही है, बस रेशोज और आपको कंसोलिडेशन के और कैश फ्लोज के 3 चैप्टर के क्वेश्चंस मैंने उसके अंदर ऐड करे हैं, ठीक है ना। तो 55 क्वेश्चन आपने करे हुए हैं, 3 चैप्टर के क्वेश्चन मैंने ऐड करे हैं, तो मेरे ख्याल से हैंडी है, ये हो जाएगा आपसे। तो वेडनेसडे को इसका टेस्ट रखेंगे, जरूरत पड़ी तो मैं इसके लिए ट्यूसडे को एक क्लास अरेंज कर दूंगा आपके लिए, अगर जरूरत पड़ती है तो, ठीक है, ठीक है सर। और इसमें भी सेम होगा, थ्योरी विद प्रैक्टिकल दोनों आएंगे, theory for 25 marks and practical for 75 marks. Theory कहाँ से आएगी सर? 7 लेक्चर मैंने आप लोगों को थ्योरी के दिए हैं और वो भी यूट्यूब पे प्लेलिस्ट बनी हुई है, I am very sure सबने देखा होगा, नहीं देखा तो उसको देख लीजिएगा। और उसकी जो असाइनमेंट शीट है, यानी कि जो थ्योरी की असाइनमेंट शीट है, वो भी आपके ग्रुप्स में मैंने पहले से शेयर करी हुई है, ठीक है जी। तो ये 2 टेस्ट हम लोगों ने रख दिए for CAFM। Old syllabus वाले बच्चों को मैं बता दूं, आपका भी कल एफएम का पेपर है, एमसीक्यू बेस्ड होगा 100 मार्क्स का। यहाँ पर आपका एमसीक्यू बेस्ड होगा कॉर्पोरेट Accounts का पेपर। स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का मैं फिर से यानी कि थर्सडे या सैटरडे को दोबारा ले लूंगा, थर्सडे या फ्राइडे को, तो आपका भी सारे पेपर यहाँ पे कवर हो जाएंगे, ठीक है, ठीक है सर। आपको अलग पेपर मिलेगा बेटा और न्यू सिलेबस वालों को अलग पेपर मिलेगा, क्लियर है। Now comes with CMSL। अब CMSL का जो पेपर है ना, one is on Tuesday and the other one is on Thursday, ठीक है जी। 2 पेपर रखेंगे हम, one is on Tuesday, one is on Thursday, timing same 6 बजे, ठीक है। आप लोगों को भी बेटा पूरा का पूरा इस पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए GOOGLE FORM भरना पड़ेगा, ठीक है। और एक WhatsApp का लिंक मैं आपको दूंगा, WhatsApp चैनल का। सारे बच्चे जिन जो अभी तक ज्वाइंड नहीं है, प्लीज़ WhatsApp चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, सो that आप लोगों को पेपर मिल सके, ठीक है जी, ठीक है सर। अब ये जो 6 बजे, ये जो 2 पार्ट में मैं इसको डिवाइड करने जा रहा हूं, मैं आपको बता देता हूं। जो ट्यूसडे को टेस्ट होगा उसमें लिख लीजिए कौन कौन से चैप्टर आएंगे। Capital market, ICDR, take over, delisting and buyback, ठीक है जी। तो ये चैप्टर हम लोग रखेंगे कहां पर, इन ट्यूसडे में। अच्छा, कैपिटल मार्केट में ना सिर्फ सेकेंडरी मार्केट वाला पार्ट आएगा, इसमें मैं डिपॉजिटरी एक्ट और सेबी एक्ट और एससीआरए यहां डालूंगा, ठीक है ना। तो आपका सेबी एक्ट, एससीआरए और डिपॉजिटरी एक्ट वो यहां पर आएगा, ठीक है, with all other small chapters जितने भी बचेंगे। यहां पे आप इनसाइडर भी डाल देना बेटा, ठीक है जी। और इसके लिए आप कोशिश करना कि मैंने आपको बहुत प्यारे से नोट्स दिए हुए हैं, उनको रेफ़र करना, आपसे आराम से हो जाएगा। और मेरे को पक्का यकीन है कि एक बार ही आप लोगों को ये चैलेंज एक्सेप्ट करना पड़ेगा, तभी आप हिम्मत कर पाओगे मेन पेपर में जाने की, ठीक है। अच्छा, ट्यूसडे को शाम को छः बजे होगा कैपिटल मार्केट का ये वाला जो पेपर होगा, ये भी हंड्रेड मार्क्स का ही होगा और यहाँ पर भी हंड्रेड मार्क्स का होगा, ठीक है ना। दोनों हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के होंगे, सेम छः से नौ, छः से नौ। क्या सबको क्लियर है? GOOGLE FORM सबने भरना है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में GOOGLE FORM भी है, WhatsApp चैनल का भी लिंक दिया हुआ है, प्लीज़ उसको ज्वाइन कर लीजिएगा जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं करा। कमेंट करके जरूर जाना है, yes I am going to join this test. और खाली ज्वाइनिंग ही नहीं करना, सीरियस वे में अटेम्प्ट करना, ठीक है। पूरी रात जाग लो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई अपने पे तरस मत खाए, ठीक है। पूरी रात जागो और ये टेस्ट को ढंग से अपीयर करो, because इसके बाद फिर ये सब्जेक्ट आप बंद कर देना, क्योंकि पंद्रह सोलह तारीख के बाद I am very sure आप लोगों को उस पेपर के लिए पढ़ना पड़ेगा जो आपका पहला पेपर है, ठीक है जी। Good bye to everyone, thank you very much, God bless you all. Thirty thirty minutes वाली वीडियोस कल से आनी शुरू हो जाएंगी, अमेंडमेंट वगैरह आपने देख ली होंगी, I am very sure. Good bye, bye bye.